नमस्कार, मैं दानिश अंसार और आप देख रहे हैं पीआरबी। प्रधानमंत्री मोदी BJP के बारे में आप क्या सुनते थे? आप यही सुनते थे कि प्रधानमंत्री मोदी कभी यू टर्न नहीं लेते हैं। प्रधानमंत्री मोदी की गाड़ी में सीधा आगे चलना है, कभी रिवर्स गियर नहीं है। लेकिन जो खबर निकल के आ रही है उस खबर की चर्चा करेंगे कि किस तरीके से प्रधानमंत्री मोदी फिर अभी जस्ट एक मुद्दे पे यू टर्न ले चुके हैं। प्रधानमंत्री मोदी की सत्ता खुद के फैसले से कम और विपक्ष के दबाव से लगता है ज्यादा चल रही है। यू टर्न न लेने वाले, किसी भी बिल को सदन में एक घंटे के अंदर पास कराने वाले प्रधानमंत्री मोदी आखिर इतना लाचार और इतना बेबस क्यों हो गए? ये सवाल या निशान है, ये सवाल उठते हैं। आपको पता है कि सरकार इस वक्त अल्पमत में है, सरकार बहुमत में नहीं है, तो प्रधानमंत्री मोदी के लिए किसी भी बिल को, किसी भी कानून को इतने आसानी से पास करा लेना आसान नहीं है। आपने देखा पिछली बार किस तरीके से जो वक्फ बोर्ड की, के संशोधन का बिल था वो बंद बक्से में चला गया, नजूल का बिल वो बंद बक्से में चला गया। कई बिल को आपने देखा वो मोदी सरकार जो कृषि कानून को एक घंटे में बिल पास कर ले, काले कानून को 370 को एक घंटे में लागू कर दे, वो सरकार किस तरीके से अभी बैकफुट पे है। लगातार तीन बिल आपने देखा कि सरकार उसे वापस ले ली, सरकार उस फैसले को जेपीसी में कहीं भेज दी किसी बिल को, चाहे वो योगी आदित्यनाथ का कोई फैसला हो। विपक्ष जो है, जो सहयोगी दल है उनका, विपक्ष तो छोड़िए, जो BJP के साथ में भी है वो भी इनके खिलाफ आकर खड़े होकर मुखरता से बोलते हैं। यही कारण है कि BJP ना तो कोई बिल पास करा पा रही है, BJP ना तो कोई फैसले को इंप्लीमेंट करा पा रही है। क्या कहा जाता था प्रधानमंत्री मोदी के बारे में कि रिवर्स गियर कभी नहीं लेते हैं। आज राहुल गांधी ने यह साबित कर दिया कि रिवर्स गियर लगते हैं गाड़ी में, चालक मजबूत होना चाहिए, चालक जो है वो उसके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए चालक के पास, और चालक सही रहेगा तो गाड़ी में रिवर्स गियर लगा देगा। वही हुआ, प्रधानमंत्री मोदी की गाड़ी में राहुल गांधी ने रिवर्स गियर लगा दिया है। खबर देखिए एक बार, तमाम हेडलाइंस पे आप गौर कर लीजिए, जो खबर अभी हेडलाइंस चल रही है, फिर आपको बताते हैं विस्तार से। देखिए, lateralentry, सीधी भर्ती का फैसला मोदी मोदी सरकार ने वापस लिया, विपक्ष ने आरक्षण का हवाला देकर किया था विरोध। राहुल गांधी lateralentry जिसमें आरक्षण नहीं, सीधा भर्ती, इसको लेकर के राहुल गांधी लगातार विरोध कर रहे थे। आरक्षण के मामले को सबसे मुखर तरीके से सड़क से संसद तक आवाज कोई बुलंद कर रहा है तो वो राहुल गांधी है। जातीय जनगणना को लेकर सबसे मुखर होकर के संसद में कोई बोल रहा है तो वो राहुल गांधी है। तो तमाम मुद्दे पर राहुल गांधी को आपने देखा मुखरता से बोलते हुए, और इस बार देखिए फिर एक बार lateralentry का वो फरमान मोदी सरकार लाते हैं, और राहुल गांधी के दबाव के कारण, विपक्ष के दबाव के कारण, देखिए सरकार कितनी कमजोर हो गई कि विपक्ष के दबाव पे काम कर रही है। विपक्ष ने दबाव दिया और क्या फैसला आ गया देख लीजिए। देखिए क्या फैसला है, विवाद के बाद lateralentry पर फैसला वापस, हेडलाइंस देखिए आप। lateralentry, यूपीएससी में सीधी भर्ती पर बहत्तर घंटे में सरकार का यू टर्न, नोटिफिकेशन से रद्द कर रद्द तक की कहानी। तो ये ये जो है हेडलाइंस चल रही है कि डायरेक्ट जो है lateralentry बहाली की जा रही थी, बहाली होनी थी, पीएम का आदेश था, मोदी जी का आदेश था, लेकिन ये राहुल गांधी को गुजारा नहीं हुआ। राहुल गांधी को नागवार गुजरा कि इसमें आरक्षण नहीं और ये बैक स्टेज से किस तरह भर्ती की जा रही है, इसके खिलाफ राहुल गांधी बोले। और देखिए असर देखिए, विपक्ष का असर देखिए, दुगनी तादाद संसद में। हमने आपको कहा कि अठारहवीं लोकसभा प्रधानमंत्री मोदी के लिए आसान नहीं होने वाली है। ये तो उन्नीस दो हज़ार चौदह नहीं है, ये दो हज़ार, दो हज़ार चौबीस है और इस चौबीस में विपक्ष की तादाद ज्यादा है, संख्या मजबूत है। अब वो संख्या मजबूत का कारण आप देख रहे हैं किस तरीके से BJP सरकार जो है वो कोई बिल पास नहीं करा पा रही है। देखिए इसमें राहुल गांधी ने क्या ट्वीट कर दिया है। पहले तो गाड़ी पे बैठे चालक के तौर पे, अब मोदी जी की गाड़ी में बैक गियर लगा दिया राहुल गांधी ने, और फिर बैक गियर लगवा करके फिर क्या ट्वीट कर रहे हैं राहुल गांधी, वो देखिए आप। संविधान और आरक्षण व्यवस्था की हम हर कीमत पर रक्षा करेंगे, भाजपा की lateralentry जैसी साजिशों को हम हर हाल में नाकाम करके दिखाएँगे। मैं एक बार फिर कह रहा हूं, पचास परसेंट आरक्षण सीमा को तोड़कर हम जातीय, जातिगत गिनती के आधार पर सामाजिक न्याय सुनिश्चित करेंगे। जय हिंद। राहुल गांधी इतने ही में बस नहीं है, देश भर में जातिगत जनगणना की मांग कर रहे हैं और ये जातिगत जनगणना प्रधानमंत्री मोदी के लिए, BJP के लिए गले में वो कांटा है BJP का जातिगत जनगणना, जो न वह उगल पा रही है वो न निगल पा रही है। अगर उसे उगल दे तो उनके सहयोगी नाराज। आपने रामविलास का बयान देखा, उन्होंने क्या कहा था कि देश में जातिगत जनगणना होना चाहिए। आपने अठावले का बयान देखा, रामदास अठावले, उन्होंने क्या कहा, जातिगत जनगणना होना चाहिए। आपने अनुप्रिया पटेल का बयान देखा, उन्होंने क्या कहा, जातिगत जनगणना होना चाहिए। लेकिन प्रधानमंत्री मोदी के लिए जातिगत जनगणना गले में वो कांटा है जो न वो उगल पाएँगे न निगल पाएँगे। अब उस स्थिति में किस तरह की बेचैनी होती है, जब आप भी मछली खाते होंगे कांटा लग जाता होगा तो बेचैनी को आप अनुभव कर सकते हैं। वही बेचैनी प्रधानमंत्री मोदी के साथ अभी है आरक्षण के मामले पे, जातिगत जनगणना के मामले में, न उगल पा रहे न निगल पा रहे। अब देखिए इस पे Akhilesh yadav, सांसदों की अच्छी खासी संख्या इनकी है इस बार, वो क्या कह रहे हैं वो भी देखिए। राहुल गांधी के साथ कदम से कदम मिलाकर चल रहे इंडिया गठबंधन में, वो क्या कह रहे हैं वो एक बार देख लीजिए आप। Akhilesh yadav ने कहा, यूपीएससी में lateralentry के पिछले दरवाजे से आरक्षण को नकारते हुए नियुक्तियों की साजिश आखिरकार पीडीए की एकता के आगे झुक गई है। सरकार को अपना ये फैसला भी वापस लेना पड़ा है। भाजपा के षड्यंत्र अब कामयाब नहीं हो पा रहा। पीडीए में आए जागरण और चेतना की बहुत बड़ी जीत है।
और उत्तर प्रदेश के लिए कहा जाता है कि दिल्ली का रास्ता उत्तर प्रदेश से होकर गुजरता है, दिल्ली के सत्ता पे कौन बैठेगा ये उत्तर प्रदेश तय करता है और bihar भी तय करता है कई हद तक। तो वो उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री सपा के प्रमुख Akhilesh yadav का ये बयान है कि पीडीए जो है वो सचेत हो गई, पिछड़ा पी से पिछड़ा, डी से दलित और ए से अल्पसंख्यक, अगरा जो कह लीजिए आप आदिवासी, तो वो पीडीए भी प्रधानमंत्री मोदी के लिए कितनी मुश्किल की घड़ी है, मुश्किल बन गई है, वो आपने देखा। अयोध्या जैसे शहर हार जाती है BJP. अब आ जाइए आप, देखिए दीपक शर्मा है, वरिष्ठ पत्रकार है, जर्नलिस्ट हैं, वो क्या कह रहे हैं। सबकी नजर इसी पे है कि प्रधानमंत्री मोदी आखिर कितने कमजोर पड़ गए हैं कि कोई बिल पास नहीं करा पा रहे हैं, कुछ नहीं कर पा रहे हैं, क्या कारण है? तो वो कारण तो आप देख रहे हैं कि विपक्ष जो है किस तरीके से अपने इशारे पे प्रधानमंत्री मोदी को भी नचा रहा है। देखिए दीपक शर्मा क्या कह रहे हैं, कभी बिल पास हो रहे हैं, कभी आदेश वापस हो रहे हैं और अब नौकरियाँ के नोटिफिकेशन भी वापस हो रहा है। सच तो यह है कि विपक्ष के विरोध के आगे इतने लाचार कभी नहीं दिखे मोदी। कभी-कभी लगता है कि सरकार मोदी की मर्जी से नहीं विपक्ष के दबाव में चल रही है। दीपक शर्मा वरिष्ठ पत्रकार है, कह रहे हैं सरकार दबाव में चल रही है, ऐसा मालूम पड़ता है। वरिष्ठ पत्रकार है, जर्नलिस्ट है, 26-27 साल का एक्सपीरियंस है इनका कि सरकार जो है वो विपक्ष के दबाव में चल रही है और दबाव में कब तक चलेगी, कब तक चलता है दबाव, ये भी देखना लाजिम है, क्या कब तक होता है दबाव। और राहुल गांधी के जो है लीडर ऑपोजिशन इस बार है, तो राहुल गांधी की तमाम चीज आप देख रहे हैं किस तरीके से सड़क और संसद हर तरफ जो है अपनी जो छाप जो है वो छोड़ रहे हैं, आवाज को हर जगह बुलंद कर रहे हैं, वो आप देख रहे हैं। तो प्रधानमंत्री मोदी के लिए ये 18वीं लोकसभा कितना मुश्किल है, इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ऐसे कोई कानून जो है वो पास नहीं करा पा रही है, बिल नहीं पास करा ले का, करा पा रही है, और जो सहयोगी है वो मुसीबत बन गए। अंदरूनी कला जो BJP का था वो अपना मामला था, BJP के पास अभी अपना अध्यक्ष भी नहीं है, जेपी नड्डा अध्यक्ष है, अभी मंत्रालय संभाल रहे जेपी नड्डा, उन्हें हटा देना था, लेकिन वो राजनाथ सिंह के घर पे भी बैठक चल रहा है, उसमें भी कई आपसी कलह निकल के सामने आ रही है अध्यक्ष को लेकर के। उत्तर प्रदेश की कहानी तो आपको पता है, योगी वर्सेस केशव की। तो BJP के अंदर में भी जो है संगठन में भी कुछ ठीक नहीं चल रहा है और सरकार में भी कुछ ठीक नहीं चल रहा है। ये BJP की स्थिति है और ये कब तक चलेगी बैसाखी पे? जब जब दौड़ने का प्रयास किया इस बैसाखी पे BJP ने, तब तक जो है पलटी मार दिए। आपने देखा कि नायडू किस तरीके से वक्फ बोर्ड के बिल को जेपीसी में भेज दिए, वहां पे भी BJP जो है दौड़ने का प्रयास करती है, लेकिन बैसाखी पे चला जाता, दौड़ा नहीं जाता। ये प्रधानमंत्री मोदी और BJP के पूरे कुनबे को समझ में आ गया होगा। और यही दिख रहा है कि BJP जो है, जो कहा जाता था कि बैसाखी बैसाखी है, तो उसी बैसाखी पे बस रेंग रही है, ना तो चल पा रही है ना दौड़ पा रही है।
तो ये तमाम खबरें थी, ब्रेकिंग न्यूज थी जो हमने आपको बताई। इस खबर पे आपकी क्या प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलता है अगले वीडियो में हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।